जय हिंद aspirants, this is Zaheer and welcome you back to SSBCrackExams. NASA और ISRO ये दोनों स्पेस एजेंसीज मिलकर बहुत ही जल्द माना जा रहा है कि जनवरी के एंड में ही एक नया मिशन लॉन्च करने वाले हैं जिसे निसार नाम दिया जा चुका हुआ है। ये निसार जो है वो लगभग इंडिया के क्रायोस्फीयर को, यानी कि वो हिस्सा जहां पर वाटर सॉलिड फॉर्म में है, यानी कि frozen regions को अर्थ के कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करेगा और डाटा हमें भेजते रहेगा। तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई हमें कि फ्रोजन एरियाज को हम स्टडी कर रहे हैं और कितना क्रूशियल ये कोलैबोरेशन माना जा रहा है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज़ चैनल में छाया हुआ था कि ISRO और NASA दोनों मिलकर बहुत ही जल्द nisar satellite जो है वो लॉन्च करने वाले हैं, जो कि अर्थ के frozen regions में जो चेंज आ रहा है उसे मॉनिटर करने की कोशिश करेगा। अब जाहिर सी बात है कि फ्रोजन एरियाज की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पर कई सारे आइस शीट्स हैं, ग्लेशियर्स का इश्यूज है, सी आइस का जो प्रॉब्लम है, जो कि प्लानट हम जाहिर सी बात है कि हम सभी ये सभी प्रॉब्लम से फेस कर ही रहे हैं climate change की वजह से, सी लेवल का राइज वगैरह होना, ग्लेशियर्स का मेल्ट होना। तो इसीलिए ये सैटेलाइट का लॉन्च बहुत ही क्रूशियल और इंपॉर्टेंट माना जा रहा है, क्योंकि इनडायरेक्टली हम climate change के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे through the data that has been sent through this satellite. अब थोड़ा बहुत हम निसार के बारे में जानते हैं। What is actually NISAR? ये एक्रोनिम है दरअसल NASA ISRO synthetic aperture radar का, और इसे डिजाइन किया गया है ताकि ये कॉम्प्रहेंसिव पिक्चर ले सके अर्थ के क्रायोस्फीयर का। जैसे कि मैंने कहा कि अर्थ का वो सरफेस जहां पर वाटर सॉलिड फॉर्म में हमें पाया जाता है, जैसे कि आर्कटिक सर्कल हो गया, अंटार्कटिक रीजन हो गया, और भी कई सारे अलग अलग रीजन, हिमालयंस का रीजन भी हम ले लें, तो जहां कहीं पर भी frozen regions हमें देखने को मिलते हैं अर्थ के क्रायोस्फीयर में, ये ऑब्जर्वेशन वहां पर की जाएगी। अब ये सैटेलाइट इसी महीने एंड में लॉन्च किया जाएगा और निसार जो है लगभग प्लैनेट के पूरे लैंड और आइस सरफेस पर बाई मंथली ऑब्जर्वेशंस हमें प्रोवाइड करता रहेगा। अब यहाँ पर दो राडार्स इसमें इंस्टॉल किए जा चुके हैं, वो एक एल बैंड है और दूसरा एस बैंड है। तो ये दोनों राडार्स इतने पावरफुल हैं कि वो अंडरलाइंग आइस मूवमेंट्स को भी ट्रैक करेंगे, स्नो मॉइस्चर के बारे में भी डाटा देंगे, मेल्टिंग एरियाज के बारे में भी इंडिकेशन देंगे, और साथ ही साथ जो कि ये इतने पावरफुल हैं तो ये through the clouds and darkness भी देख सकेंगे। और कई बार जो एक्सटेंडेड पोलार नाइट्स होते हैं जिसके तहत पूरी तरीके से डार्कनेस हमें इन रीजन्स में देखने को मिलता है, at that point of time also ये राडार्स बहुत ही पावरफुली काम करेंगे और ऑब्जर्वेशन हमें प्रोवाइड करेंगे। अब बहुत ही यूनिक फीचर्स इन, इस nisar satellite की ये है कि ये डाटा कलेक्ट करेगा खासकर अंटार्कटिक रीजन से। अब कई सारे सालों से लगभग हम देख रहे हैं कि अंटार्कटिक का रीजन जो है वो ग्रेजुअली डिमिनिश होते ही जा रहा है, and because of that rise in sea level भी हो रहा है। तो जाहिर सी बात है कि बाकी के जो इमेजिंग राडार सैटेलाइट्स है वो इतने पावरफुल नहीं है, और या फिर उन्होंने इतना एक्सटेंसिवली अंटार्कटिक रीजन को कवर नहीं किया गया किया हुआ है। तो because of that Nisar ये काम पूरा करेगा। और साथ ही साथ हमें ये भी पता चलेगा कि किस तरीके से आइस और सी वाटर के बीच इंटरैक्शन हो रहा है। जैसे जैसा ग्लेशियर्स का मेल्ट होना, जैसे जैसा ये अंटार्कटिक या फिर आर्कटिक के रीजन्स का मेल्ट होते जाना, और जिस तरीके से स्नो का मेल्ट हो रहा है और इंस्टेबिलिटी सी वाटर में हमें देखने को मिल रही है, उसके बीच का रिलेशनशिप भी हमें पता चल जाएगा।
और साथ ही साथ माउंटेन ग्लेशियर्स के बारे में भी यहाँ पर हम स्टडी करेंगे और किस तरीके से सी लेवल का राइज हो रहा है माउंटेन ग्लेशियर्स की वजह से, उसके बारे में भी डिस्कशन होगा। हिमालय जैसे रीजन जहाँ पर NISAR all weather capabilities provide करेगा, वहाँ पर भी कॉन्स्टेंटली मॉनिटरिंग होगी, चाहे वो ग्लेशियल लेक्स की हो जाए। फ्लड रिस्क असेसमेंट यहाँ पर करेंगे और साथ ही साथ क्लाउड कवर जो वहाँ पर परसिस्टेंट होता है, बिकॉज ऑफ विच हमें सही तौर पर वेदर इन्फॉर्मेशन नहीं मिलते ऐसे रीजन्स में, तो कई सारे जो क्लाउड आउटबर्स्ट हैं या फिर ग्लेशियल लेक्स के फ्लड्स वगैरह हैं, इन रीजन्स में हम लोगों को बचा सकते हैं। क्रूशियल किस लिए है निसार? अब देखिए आर्कटिक सी आइस जो है वो लगातार डिमिनिश होते ही जा रहा है और अंटार्कटिक सी आइस जो है वो रिकॉर्ड स्तर पर सबसे लो है 2023 पिछले ही साल हमने देखा हुआ था। और निसार का एक्सटेंसिव कवरेज हमें पता चला पता चलाएगा कि इनसाइट्स क्या क्या हैं, क्रिटिकल ट्रेंड्स क्या क्या होंगे इन रीजन्स में, और साथ ही साथ हमें यह मदद करेगा कि किस तरीके से ये कॉम्प्लेक्स नेचुरल प्रोसेस काम करते हैं। अर्थ के जो फ्रोजन फ्रंटियर्स हैं, जो क्रायोस्फीयर हम जिसे हम कह रहे हैं, उसे ऑब्जर्व करने में और समझने में यह बहुत ही अच्छा हमें मदद करेगा ताकि हम climate change को और भी आगे समझ सकें। सिर्फ ये डाटा जो है सैटेलाइट का वो एडवांस साइंटिफिक नॉलेज के लिए ही नहीं, कई सारे हमारे पॉलिटिकल लीडर्स और नेशंस के लिए भी काम में आएगा ताकि हम स्ट्रेटजीज बना सके कि किस तरीके से हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को मैनेज कर सकते हैं और नेचुरल हजार्ड्स को हम किस तरीके से मिटिगेट कर सकते हैं। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।